हाय फ्रेंड्स, अगर आप अपना m stock का अकाउंट बंद करना चाहते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रोसेस करके दिखाऊंगा। सो पहले अकाउंट में लॉगिन कर लीजिए। अकाउंट बंद करने से पहले मैं रेकमेंड करूंगा कि आपका कोई भी ट्रेड हिस्ट्री है तो उस ट्रेड हिस्ट्री की रिपोर्ट को आप डाउनलोड कर लीजिए। सो यहाँ पर जो है प्रॉपर टैक्स पीएनएल रिपोर्ट जो है इस फिनेंशियल ईयर का मैं पहले डाउनलोड कर लेता हूँ। तो ये मैंने ईमेल रिपोर्ट मांग लिया, फिर पीएनएल रिपोर्ट भी लास्ट करंट फाइनेंशियल ईयर का मैंने इनसे मांग लिया है। और लेजर जो है, लेजर में आप देखेंगे कि ओपनिंग बैलेंस में ही इन्होंने जो है कुछ चार्जेस लगा दिए हैं ये मुझे। तो ये जो चार्जेस लग रहे हैं इसी की वजह से मैं अकाउंट बंद कर रहा हूँ। अकाउंट जो है चार्जेस लग रहे हैं और हम अकाउंट यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो ये जो लेजर है इसको एक्सपोर्ट करने का कोई तरीका नहीं है, बट आइडियली इसे भी हमें जो है एक्सपोर्ट कर लेना चाहिए कि हमारे पास सारा डेटा रहे कि क्या यूज़ हुआ है, क्या काम हुआ है इनके साथ। तो पहला तो ये एक स्टेप कर लीजिए। दूसरा, अगर आपके अकाउंट में, जैसे आप देख सकते हैं मेरे अकाउंट में एक नेगेटिव बैलेंस ही दिखा रहे हैं, तो फंड्स में माइनस कुछ टू नाइन्टी फोर रुपीज़ का बैलेंस है। तो ये पहले हमें पे करना होगा, फिर अकाउंट बंद होगा। तो चलो इनको पैसे दे देते हैं और फिर अकाउंट बंद करते हैं। सो ये पैसे देने के लिए जो है यहाँ पर एग्जैक्टली यही अमाउंट जो है मैं ऐड करता हूँ और मैं क्लिक कर देता हूँ ऐड फंड्स। ये यूपीआई के थ्रू पेमेंट हो रहा है। ये ऐप इतना ख़राब है कि ये फ़र्क नहीं समझ पर रहा, पा रहा है two ninety four rupees point thirty five पैसे और ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ में। तो इन्हें मैं फिर से बताता हूँ कि भैया आपको मैं, अच्छा तो डेसिमल्स में हम पेमेंट नहीं कर सकते इन्हें, तो ये कुछ मेरे पैंसठ पैसे और खा जाएंगे। चलो ठीक है, ऐड फंड्स कर देते हैं। यूपीआई के थ्रू मैंने ये पेमेंट कर दिया है। I hope amount immediately credit हो जाए। अब ऐसा ना हो कि ये कह दे कि पैंसठ पैसे एक्स्ट्रा पड़े हैं अकाउंट में और हम जो है अकाउंट बंद नहीं कर सकते। So let's see if this works. So इसे रिफ़्रेश कर लेते हैं। तो फंड्स देखिए पैंसठ पैसे इनके पास मेरे एक्स्ट्रा है। अब मैं कहता हूँ भैया अकाउंट बंद कर दो। तो पहले आप यहाँ पे ऊपर जो मेन्यू है उसे क्लिक कीजिए, फिर अपने नाम के बाजू में इस एडिट बटन को दबाइए। फिर आपका जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स के बाजू में एक और एडिट बटन है, उसे दबाइए अकाउंट बंद करने के लिए। फिर इस सेगमेंट्स पर क्लिक कीजिए और ये जो सेगमेंट्स का ये बटन यहाँ पर है, लोड होने में थोड़ा समय लेता है, उसे क्लिक कीजिए और फिर क्लोज my account click कीजिए। फिर अपना पैन नंबर डालिए, ओटीपी डालिए और फिर होप कीजिए कि ये क्लोजिंग का जो इनका प्रोसेस है वो काम कर जाए, क्योंकि इनका टेक बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। ओटीपी डाल दिया है। Are you sure you want to close your account and pay high brokerage for life? भैया आपने ही लूट लिया है तीन सौ रुपया मुझसे। चलो यस करके बंद करेंगे, अनहैप्पी विद m stock click करेंगे और सबमिट दबाएंगे। अब click here to e-sign करते हैं। I hope ये e-sign काम कर जाए और अब ये काम नहीं कर रहा है।
क्या करें, click here to close account form कर रहे हैं तो फाइल नॉट फाउंड आ रहा है। कुछ ठीक करने की कोशिश करते हैं इनके टेक में, नहीं हो पा रहा है। Click here to e sign click करते हैं, फिर से कंटिन्यू करते हैं, तो ये अब वापस इस प्रोसेस पे आ गया। तो चलो सपोर्ट को ईमेल करते हैं और दोबारा आते हैं ये प्रोसेस कंप्लीट करने के लिए। सो दोस्तों वापस ट्राई कर रहे हैं, इस बार मैंने क्रोम ब्राउज़र पर इसे लोड किया है। फिर सेम प्रोसेस हम फॉलो करते हैं, सेगमेंट में जाते हैं और कहते हैं इसे क्लोज़ करना है। क्लोज माई अकाउंट हम क्लिक करते हैं और वेरीफाई करते हैं। हम हमारा रीज़न सेलेक्ट करते हैं, सबमिट करते हैं और होपफुली आधार ई साइन इस बार काम करेगा। तो इस बार पॉपअप ओपन हो गया है, लेकिन हाँ हो गया है, चल रहा है, ये बहुत अच्छी बात है। हमें हमारा आधार नंबर यहाँ डालना है और इसे साइन करना है। हमने हमारा आधार नंबर डालकर ओटीपी जनरेट कर लिया है। अब ओटीपी को यहाँ एंटर कर देते हैं और वेरीफाई ओटीपी कर देते हैं। Your account closure request is under process. तो चलिए ये account closure request under process है। एक बार कोई कंफर्मेशन ईमेल इनके साइड से आ जाएगा तो यहाँ पर आपको मैं उसका स्क्रीनशॉट भी दिखा दूंगा। आपके कोई सवाल हो तो कमेंट करिएगा। सो दोस्तों, जैसा कि मुझे अंदेशा था, यहाँ पर जो है इन लोगों ने बहुत ज़्यादा स्टुपिडिटी की है। एक तो वो कह रहे हैं कि आउटस्टैंडिंग चार्जेस है जिसकी वजह से वो ये अकाउंट क्लोजिंग को रिजेक्ट कर रहे हैं, और वो पैंसठ पैसे का जो बैलेंस पड़ा है उसके वजह से वो रिजेक्ट कर रहे हैं। तो ये तो हमने एक्सपेक्ट किया ही था कि ऐसा कुछ कुछ ये लोग करते हैं अकाउंट बंद करने से पहले। तो अब हमें क्या करना होगा, हमें और पैसे डिपॉजिट करने होंगे कि मिनिमम विदड्रॉल हो सके, और उनके सपोर्ट को मैं ईमेल करूँगा इन चार्जेस के बारे में। तो ये चीज़ मैं करता हूँ, फिर आपको बताता हूँ प्रोग्रेस क्या है। दोस्तों मैं फिर बता रहा हूँ, बहुत ही फुद्दू प्रोडक्ट है ये, कभी यूज़ मत करना, अकाउंट खोला है तो बंद कर दो। तो चलो अब देखते हैं फंड्स में क्या सिचुएशन है। हम जाते हैं फंड्स ट्रांसफ़र में, यहाँ पैंसठ पैसे का बैलेंस दिखा रहा है, तो हम कहते हैं विड्रॉ फंड्स। हम कहते हैं कि amounts to withdraw zero point six five. अच्छा, तो एक रुपये के नीचे विड्रॉ नहीं कर सकते और, और डेसिमल्स में भी विड्रॉ नहीं कर सकते। तो ये भाई पैंसठ पैसे का बैलेंस कभी विड्रॉ होगा तो कैसे होगा, राइट? तो मैं अगर सौ रुपये और भी डाल दूँ तो भी नहीं होगा, और मैं डेसिमल्स में पैसे डाल भी नहीं सकता, तो ये तो बग है।